बिश्मिल्लाहिर्राह्मान नजम का उन्वान हम्द शाइर हैं मौलाना दस्वर अलीखान दियर स्टूडेंट्स ये इस नजम का दूसरा लेक्चर है तो आएए बढ़ते हैं शेर नमबर चार की तरफ सरापा मासियत मैं हूँ सरापा मख्फिरत वो है खता कोशी रविश मेरी खता कोशी है काम उसका सरापा मुकमल तोर पर मासियत गुना मख्फिरत बख्षिश खता कोशी गलती करना रविश आदत खता पोशी गलती छुपाना तो इस शेर में जो शायर हैं वो ये फर्माते हैं कि सरापा मासियत मैं हूँ मैं सर के बालों से लेकर पैरों के नाखूनों तक गुनाहों से भरा हूँ मेरे जिसम का एक एक बाल गुनाहों की गलाद़ से अटा हुआ है लेकिन जो अला है वो मकमल तोर पर बख्शिश करने वाला है मफरत पर माने वाला है खता कोशी रविश मेरी मेरी तो आदत है मैं बार बार गलतीया करता हूँ और खता कोशी है काम उसका और उसका काम ये है कि वो मेरी गलतीयों पर परदे डाल देता है इस शेर में जो शायर है वो एतराफे गुना कर रहे हैं इस शेर में जो शायर हैं वो इज़ारे नदामत, यानी शर्मिन्दगी का इज़ार कर रहे हैं, कि मैं हक बंदगी सही तरहां से अदा नहीं कर रहा, मैं दुनिया की रंगीनियों में खो जाता हूँ, मुझसे लख़िशे हो जाती हैं, मुझसे गुना हो जाते हैं, और फिर ये होता है कि मैं अल्ला से उसकी बख्षिश मांगता हूँ, मैं अल्ला से अपने गुनाहों की माफी मांगता हूँ, तो अल्ला ताला जो है वो बड़ा गफूर रहीम है, अल्ला ताला जो है वो मुझे माफ कर देता है, तो शायर जो है वो अपनी गलतियों का इतराफ कर रहे हैं गलतियों का जो इतराफ है ये अमल अल्ला ताला को बहुत ज्यादा पसंद है सुरह अल-अन्बिया में अल्ला फर्माता है ला इलाह इल्ला अन्ता सुभाना का इन्नी कुंतों मिन ज्जालमीन के ऐ आल्ला तेरे इलावा कोई बादत के लाइक नहीं तो पाक है और बेशक्त मैं ही जालिमों में से हूँ तो शायर जो है वो इस शेर में अपनी आज़दी का इजहार कर रहे हैं और आज़दी का इजहार करना ये अमल अल्ला ताला को बहुत ज्यादा पसंद है नभी एकरिम सल्ला लही वालेही वालेही वसल्म फरमाते हैं ऐ लोगों अल्ला से तोबा करो बेशक्त मैं भी दिन में सो मरतबास तफ़ार करता हूँ तो शायर जो है वो इस शेर में बताते हैं कि मैं गुना करता रहता हूँ और अल्ला से माफी मांगता रहता हूँ और अल्ला ताला मवफरत करता है खता कोशी रविश मेरी मैं जो हूँ वो खता करता जा रहा हूँ और वो कहा जाता है कि जो इनसान है वो खता का पुतला है तो शायर जो है वो भी गलतियों पे गलतियों करता जा रहा है और अल्ला ताला जो है वो उस शायर की इज़त रख रहा है और उसकी गलतियों पे परदे डार रहा है और उसको दुनिया के सामने शर्मिन्दा होने से बचा रहा है तो अल्ला ताला जो है वो परदे डालने वाला है तो इस चीज़ का शायद ने बड़े खुब्सूरत अंदाज से इधार किया है इलाही तेरी चोखट पर विकारी बनके आया हूँ सरापा फक्र हूँ इज़ो नदामत साथ लाया हूँ तो अल्ला ताला जो है जो कोई भी इनसान अल्ला ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगता है जो भी इनसान अल्ला ताला से अपने गुनाहों का अक्राफ करता है तो अपने बंदों से ऐसा प्यार करता है कि वो उनकी गलतियों को, खताओं को माफ कर देता है और नबीयकिम अलाह लही ओर आविसल्म फरमाते है कि सारे इंसान खताकार है और खताकारों मेंसे बहतर वो हैं जो तोबा कर लेते हैं तो शायर जो है वो इस चीव का इतराफ कर रहा है कि मुझ पर अल्ला बहुत करम करता है मुझ पर अल्ला बहुत महरबानी करता है मैं जब भी अल्ला ताला के सामने अपने गुनाहों का इजहार करता हूं अल्राओ तालाओ से उसकी तरम का, उसकी बख्षिस का तवाल करता हू। तो अल्राओ जो है, वो मेरे तमाम मेरी खताओं को माफ कर देता है, मेरी घलतियों पर परदे डाल देता है. तो ही सत तार है, तो ही गफार है, अपने बंदों से तुझ को बड़ा प्यार है. शेर नमबर पांच है मेरी उस्तादगी भी मेरे हक में उसकी रहमत थी कि गिरते गिरते भी मैंने लिया दामन है था मुझका उस्तादगी गिरना आजजी बेबसी दामन थामना सहारा लेना ये दुनिया जो है ये एक आजमाईश का है यहां मुख्तलिस तरहां की आजमाईशे होती है जिन्दगी की आजमाईश कभी इनसान बिमार हो जाता है कभी इनसान किसी हाथसे का शिकार हो जाता है कभी माल की आजमाईश कभी इनसान को घमेरोजगार लग जाता है कभी उलाद की आजमाईश तो इस दुनिया में इनसान जो है उसको मुख्तलिफ आजमाईशों का सामना करना पड़ता है सुरा बकरा में लग शायत परमाता है और जरूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ डर और भूग से और कुछ मालों और जानों और फलों की कमी से और खुशकबरी सुना दो सबर करने वालों को तो ये जो जब भी इनसान पर किसी पर आजमाईश आती है तो वो आजमाईश एक ऐसे तुफान की तरह आती है कि उस आजमाईश में इनसान के कदम लड़कडाते हैं जैसे शायर के कदम भी लड़कडाएं उसके कदम भी जगमगाए और इनसान का संबलना आजमाईश में बहुत मुश्किल हो जाता है ये जब भी आजमाईश आती है तो इस पर दो तरह के रदे अमल होते हैं एक शिकवा करने का अमल, शिकायत करने का अमल ये ऐसा आमल है जो इनसान को अल्ला से दूर कर देता है और दूसरा रदे आमल सबर करने का होता है तो जो लोग सबर करते हैं उनका तालुक अल्ला से मदगूत होता है उन्हें अल्ला से पुर्बे इलाही मिलता है तो शायर जो है वो इस चीज़ का इज़ार कर रहे हैं कि मझे पर मुसीबते आईं। लेकिन ये जो मुसीबते आईं। ये जो प्रिशानी आईं। असल में ये अल्ला की रह्मत थी। मेरी ये आदमाईश मेरे लिए वबाले जान नहीं थी, बलकि ये मेरी जो आदमाईश थी, ये मेरे लिए रहमत थी, कि मुझे अल्ला ताला का इस आदमाईश में सहारा मिल गया। अदरत अली से किसी ने पूचा, ये कैसे पता चलेगा, कि जो प्रेशानी या मुसीबत हम पर आई, वो अल्ला की तरफ से आदमाईश है, या हम पर अल्ला की तरफ से कोई सजा, तो आप ने फरमाया, अगर तो मुसीबत तुझे अल्ला की तरफ ले जाए, तो ये हैं वो इस चीज़ पर इस बात पर खुशी का इधार कर रहे हैं कि जब मुझ पर मुझ पर मुझ पर प्रेशानी आती है तो मैं अल्ला से दूर नहीं होता ये अल्ला की मुझ पर महरवानी है कि मैं उसका दामन थाम लेता हूं और मेरी अल्ला से महबत बढ़ जाती है इस कुछ हूँ खुदा यादा रहा है इस मुसीबत में मेरी कश्टी को ऐ तूफां युही जेरो जबर रखना है। शेर नमबर च्छे कोई खत्म उसकी हुज्जत इस जमी के बसने वालों पर के पहुँचाया है इन सब तक मुहम्मद ने कलाम उता। उज्जत का मतलब होता है दलील यानि अल्ला की दलील खत्म हुई और जो जमीन पर जो इनसान वस्ते हैं उन तक मुहम्मद ने अल्ला का कलाम पहुँचाया तो अल्ला ने अपनी दलील खत्म की और अपने नभी सल लाह अलेही वालेही वालेही वसलम के दरीए अपना कलाम अ एक लाख चोबिस हजार अंबियार तकरीबन आए और अल्ला ताला के अहकामात इनसानों तक पहुंचाते रहे आखिर में हमारे नभी सलिल्लाहु अलेही वालेही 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 वालेह आप सुलयालाहुलेहिवालेहिवासलम ने आइस्ता आइस्ता शरीयत के आखकामात इंसानों तक पोंचाए इनियुक्त तक के दस हिज्री आ गई आप सुलयालाहुलेहिवालेहिवासलम। तमाम सहाबा को तकरीबर एक लाख चुबिस हजार सहाबा ही कहा जाता है कि आप अनको लेकर मेदान अर्फात में तशरीफ लाए यहाँ आप अनको खुत्बा हज्जाति विद्या कहा जाता है इस खुत्बे में आप ﷺ ने अपनी 23 वरस की जो तालिमात थी उनका नचोड पेश किया आप ﷺ ने इबादात पर बात की कि अल्ला की इबादात कैसे करनी है और अल्ला की इबादात करनी है इस पर बात की आप ﷺ ने इनसानी हकूप पर बात की तो खुत्बे हज्जतुलविदा में आप ﷺ ने अपनी 23 वरस की तालिमात को उस एक नचिफ्ट में बेयान किया सुरह माइदा की आयत उस वकत नादिल हुई आज में ने तुम्हारे लिए दीन कामिल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दी और तुम्हारे लिए इसलाम को दीन पसंद परमाया यानि इस आयत का मतलब ये था कि अब शरीयत मुकमल हो गई और आप ﷺ ने मदीना की रियास्त काइम करके इनसानों को ये बता दिया कि शरीयत क्या चाहती है तो आप ﷺ ने जब अपना ये खुत्बा इरिशाद फरमा दिया तो आप ﷺ ने उस वकत सहाबा से पूछा कि लोगो क्या मैंने तुम तक अल्ला का पेगाम कहँचा दिया तो सहाबा ने कहा आप ﷺ ने पेगाम कहँचा दिया अमानत अदा कर दी और उमत को नसीछत फरमा दी आप ﷺ ने अपनी आखें आस्मान की तरफ बलंद गी अपने शहादत की उंगली भी आस्मान की तरफ बलंद की और आप ﷺ ने फर्माया के आई आल्ला जवा रहना आई आल्ला जवा रहना तो शायर इस शेयर में हमें ये बताते हैं कि अपनी दलील को खतम किया और हमें नबी एकरिम अलेही वाली वाली वसलम जैसे शफीक नबी अता फर्माए और आप अलेही वाली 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 वा हिदायत के लिए दुनिया की खतमल मुर्सलीन आए किताब रुष्ट लेकर रह्मतलिल आलमीन आए ये आखरी शेर है जी इस नजम का बुजाते ही रहे फूंकों से काफिर इसको रह रहकर मगर नूर अपनी साथ पर रहा होकर तमाम उसका साथ वक्त काफिरों ने फूंकों से नूर को बुजाने की बहुत कुशिश की मगर जो नूर था वो अपने वक्त पर तमाम हुआ वो मुकमल हुआ आप सल्लालाहु अलेही वालेही वसलम ने जब एलान नबुवत किया तो जो इसलाम दुश्मन थे उन्हें ये बात पसंद नहीं आई और उन्होंने इसलाम की तालिमात को रोकने की कोशिश की आप सल्लालाहु अलेही वालेही वालेही वसलम की जिसमें मुबारक पर जब आप सजदे की हालत में थे उट की ओजड़ी रखी गई आपका मजाफ उड़ाया गया उमे जमील जो अबूलेहब की बीवी थी वो आपके रास्ते में कांटे विच आती थी आपके पैर मुबारक जखमी होते थे और इसी तरह शैवे अभी तालिब में तीन साल तक आप सलिल्लाहु आलेही वालेही वालेही वसल्म और आपके घर वालेही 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 वा तलवार से हमला किया, बताया मुहम्मद, तुझे अब कौन बचाएगा? और आप ﷺ ने परमाया अल्ला और उस शक्स के हाथ से तलवार चूट गए. एक दफा आप ﷺ कोई खास मकाम पर लिजाया गया और वहां पर एक भारी पत्थर गिराया गया, लेकिन अल्ला ताला ने आप पर वही कर दी और आप एक तरफ हो गए. फिर हिजरत मदीना के वक्त आपके घर का गेराओ किया गया, और तलवारें तियार थी कि आप ﷺ अपने घर से निकलें, और वो लोग आप ﷺ पर तलवारें लेकर तूट पड़ें, लेकिन अल्ला ताला ने आपको इस मोके पर बचा लिया, इसी तरह कोई भी घजबा था, चाहे वो घजबा ओहद है, चाहे वो घजबा हुनैन, तो दुश्मन जो थे, उनका पहला निशाना आप ﷺ की जात होती थी, और कभी जनाब पीरों की बारिश कर रहे हैं, कभी नेदे लिहरा रहे हैं, और आप ﷺ ﷺ की जिन्दगी को खत नकाम हुई और उनको नकामी की खाथ चाटनी पड़ी, और अल्ला ताला कुरान में ये फरमाता है, सुरह तफ में, ये चाहते हैं कि वो अल्ला के नूर को अपने मूटी फूंकों से बुझा दे, जबके अल्ला अपने नूर को पूरा फर्माने वाला है, अगर्चे काफर कि अपना ही ना पसंद करें, अल्ला की करम से, अल्ला की महर्वानी से आप तले की तक्नील की, और दिल इसलाम की तमां तर तालिमात को इनसानों तक बहुत ही खुबसुरत और बहुत ही बहस्तरीन अंदाज में पहुंच आया, नूरे खुदा है कुफर की हरकत पे खंदा जन फुंकों से ये चराग बुझाया न जाएगा फुंकों से ये चराग बुझाया न जाएगा